प्रश्न नंबर चौदह एक डेफिनेशन पर आधारित प्रश्न है। आपको मालूम होना चाहिए कि लांबिक आयु किसे कहते हैं। आपको मालूम होना चाहिए कि A into A dash, A और उसके परिवर्त आयु ट्रांसपोज MATRIX का मल्टीप्लिकेशन किया जाए तो वह, अ, आइडेंटिटी MATRIX देगा, यूनिट MATRIX देगा। तो ए इंटू ए डैश बराबर आई यदि आता है तो वो जो दिया गया MATRIX है वो स्क्वायर MATRIX ही होगा और साथ-साथ वो लांबिक आयु होगा। तो क्वेश्चन नंबर चौदह में स्पष्ट लिखा गया है कि सिद्ध कीजिए कि वर्ग आयु ए बराबर cos theta sine theta row one में है, minus sine theta cos theta row two में है। यानी ए बराबर cos theta sine theta minus sine theta cos theta एक लांबिक आयु ऑर्थोगोनल MATRIX है, ऐसा इस प्रश्न में सिद्ध करने कहना है।
बच्चों, अब हम एक नई बात आपके सामने करने जा रहे हैं, वो है ऑर्थोगोनल MATRIX, लांबिक आयु। लांबिक आयु हम किसी, अ, अ, MATRIX को तभी कहेंगे जब हमको उसके MATRIX का transpose matrix E A raise to T, कई किताबों में ए इंटू ए डैश लिखा है, यदि आई मिल जाता है तो हम ए को लांबिक आयु कहते हैं, आयु कहते हैं। ये आप अच्छे से नोट कर लीजिए। इस पर आधारित एक प्रश्न मैं आपके सामने रख रहा हूं जो, अ, बोर्ड एग्जाम के लिए काफी महत्वपूर्ण है। क्वेश्चन नंबर 14, प्रश्न ये कह रहा है एक MATRIX दिया है ए और वो, अ, दो ऑर्डर का है, cos theta sine theta minus sine theta और कॉस थीटा, ये एक MATRIX है और सिद्ध करने कह रहा है कि ये ए जो है, टू प्रूफ, हमें क्या प्रूफ करना है, ए बी द ऑर्थोगोनल। लांबिक आयु को अंग्रेजी में ऑर्थोगोनल MATRIX कहते हैं, ऑर्थोगोनल MATRIX। ये MATRIX है कि नहीं चेक करना है, तो चेक करना है तो शर्त हमें ये मालूम होनी चाहिए तो क्यों ना हम, अ, समीकरण नंबर एक को देखकर उसका ए डैश ट्रांसपोज MATRIX, परवर्त आयु, इसको परवर्त आयु बोलते हैं ए डैश, या ए रेस टू टी भी बोलते हैं। तो ए डैश क्या होगा इसका, इसके रो को हम कॉलम में बदल देंगे। तो रो में क्या दिख रहा है, कॉस थीटा साइन थीटा, तो वो आड़ा वाला हम खड़े, ए, एलिमेंट में लिख देंगे। ये इसका सेकंड रो, अ, सेकंड कॉलम बन जाएगा, माइनस साइन थीटा और कॉस थीटा। यानी रो और कॉलम इंटरचेंज हो जाए तो उसको बोलते हैं ट्रांसपोज MATRIX. वो किसी भी ऑर्डर का हो सकता है, वो जरूर नहीं कि स्क्वायर MATRIX में ही होता है। वो, अ, जो स्क्वायर MATRIX नहीं है उसका भी ट्रांसपोज होता है, लेकिन इन्वर्स हमेशा, अ, वर्ग आयु का ही होगा, ये आप ध्यान रखेंगे। यानी, अ, यहाँ पर हमको तो जो बात कही जा रही है कि इसको हम लांबिक आयु किसी तरह से प्रूफ करें, इसको समीकरण नंबर दो कह दें। यदि मैं ए का ए डैश से मल्टीप्लाई करूँ या ए डैश का ए से मल्टीप्लाई करूँ, दोनों स्थिति में आई ही यूनिट MATRIX आएगा और उसी ऑर्डर का आएगा। यहाँ दो ऑर्डर का MATRIX है तो आई जो आना चाहिए वो उसके मुख्य विकर्ण, अ, जो, अ, के एलिमेंट है वो एक एक रहेंगे और बाकी शेष एलिमेंट जीरो रहेंगे। इसको हमने कहा था आई टू, ऐसे तीन ऑर्डर में था। तो A into A dash is equal to मुझे कैलकुलेशन करना पड़ेगा, यदि वो आई आ जाता है तो लांबिक आयु है, अदरवाइज नहीं। तो जो दिया गया MATRIX ए है जो cos theta sine theta minus sine theta cos theta के फॉर्म में है, उसके अवयव इस प्रकार से हैं। तो हम ए को एज it is note कर दें, cos theta sine theta minus sine theta और कॉस थीटा, और ए डैश को हम समीकरण नंबर दो में देख रहे हैं, इसके रो को कॉलम में चेंज कर दिए हैं और वह है cos theta minus sine theta और ये साइन थीटा और ये कॉस थीटा। समीकरण नंबर दो में आप ध्यान से देखिए, ए डैश को आप ध्यान से देखिए, ए को आप ध्यान से नोट कर दीजिए, ए डैश को आप ध्यान से नोट कर दीजिए। अब इन दोनों का आप मल्टीप्लाई करें। तो इस कैलकुलेशन को मैं सिंप्लीफाई करने जा रहा हूं बच्चों। A into A dash is equal to, आपको मालूम है कि, कि फर्स्ट रो का, अ, फर्स्ट कॉलम और सेकंड कॉलम से हम मल्टीप्लाई करेंगे। तो फर्स्ट रो का हम फर्स्ट कॉलम से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो हमें मिल रहा है कॉस स्क्वायर थीटा, और साइन थीटा का आ, हम साइन थीटा से मल्टीप्लाई करेंगे तो प्लस साइन स्क्वायर थीटा। ये पहला एलिमेंट मिल गया। फ़र्स्ट रो का सेकंड कॉलम से मल्टीप्लाई करेंगे तो minus sine theta cos theta और कॉस थीटा का साइन थीटा से मल्टीप्लाई करेंगे तो plus sine theta cos theta. ये दूसरा एलिमेंट इसका मिल गया। अब इसका सेकेंड रो का फ़र्स्ट कॉलम से मल्टीप्लाई करेंगे तो minus sine theta cos theta और कॉस का साइन से मल्टीप्लाई करेंगे तो plus cos theta sine theta. संगत अवयवों का मल्टीप्लिकेशन पर विशेष ध्यान देंगे बच्चों। ये फ़र्स्ट सेकेंड रो का फ़र्स्ट एलिमेंट इससे मल्टीप्लाई होगा, सेकेंड रो का सेकेंड एलिमेंट इसके कॉलम के सेकेंड एलिमेंट से मल्टीप्लाई होगा। इस बात का आप ध्यान रखेंगे। सेकेंड रो का सेकेंड MATRIX के सेकेंड कॉलम से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस साइन थीटा का माइनस साइन थीटा से गुणा करेंगे तो प्लस साइन स्क्वायर थीटा और कॉस थीटा का कॉस थीटा से मल्टीप्लाई करेंगे तो कॉस स्क्वायर थीटा। तो गुणा में आप किसी प्रकार की कोई गलती न करें। अब cos square theta plus sine square theta क्या होता है आपको मालूम है। A into A dash is equal to आपको ये मालूम है वन, ये minus sine theta cos theta cos theta sine theta एक दूसरे से घट के आपको ज़ीरो दे देंगे। ये भी minus sine theta cos theta cos theta sine theta एक दूसरे से कैलकुलेट होके घट के ज़ीरो दे देंगे। और sine square theta plus cos square theta one है, यानी कुल मिला के आपको आई मिल रहा है। तो this implies जो ए MATRIX है वो MATRIX क्या है, कॉस थीटा साइन थीटा, ये देखिए पहला, और minus sine theta cos theta एक लांबिक आव्यूह है, हैंस प्रूव्ड। आपको होमवर्क दे रहा हूँ बच्चों, आप A dash into A calculation करके देखेंगे। मैंने ए इंटू ए डैश किया है, आप ए डैश इंटू ए करेंगे तो भी आपको आई मिलेगा। आई मिलेगा यानी क्या मिलेगा, वन जीरो जीरो वन ही मिलेगा। आप करके देखें तो आप जरूरी नहीं कि ए डैश इंटू ए करे या ए इंटू ए डैश करे, आप किसी भी त, आ, आ, ये क्रम विनिमय नियम का पालन करता है। लांबिक, मैट, लांबिक MATRIX, ऑर्थोगोनल MATRIX की डेफिनेशन यही है कि when A into A dash is equal to A into A dash is equal to I.
यदि मिलता है तो जो गिवन MATRIX है वो, अ, जो होगा वो ऑर्थोगोनल MATRIX होगा, और ऑर्थोगोनल MATRIX स्क्वायर MATRIX का ही होता है बच्चों, ये आप ध्यान रखेंगे। और, अ, जो ट्रांसपोज MATRIX है, परिवर्त आव्यूह है ए डैश और ए टी, ये जो है, अ, किसी भी ऑर्डर के स्क्वायर MATRIX जरूरी नहीं है, किसी भी MATRIX का हम परिवर्त आव्यूह ट्रांसपोज MATRIX निकाल सकते हैं।